Welcome to Ais canaclic world! एसे माँ आपके साथ शेयर करूंगी पनीर दोप्याजा रेसिपी टेस्टी तो होगी ही साथ ही बनानी आसान और चली है शुरू करते हैं पनीर दोप्याजा बनाना सबसे पहले मैं यहां पर एक टेबिल सपून क्योंग वाइल डालोंगी और यह पनीर के पीस को शेलो फिराई कर लोंगी, यह पनीर भी फिराई हो चुका है, पनीर को हम एक प्लेट में बाहर निकल लेते हैं, दो मीडियम साइज की प्याज को मैंने इस टाइप से कट कर लिया है, इस तरीके के पीस मैंने इसके अलग कर लिये हैं, और प्याज को भ दो मीडियम साइज की प्याज को मैंने फाइन चॉप कर लिया है यह डाल देंगे और सॉफ होने तक भूनेंगे प्याज भी सॉफ्ट हो चुकी है और यह चार टेबल स्पून टमाटो प्यूरी है मेरे पास यह डाल लई हूँ मैं आप इसकी जगापर टमाटर का पेस्ट भी डाल सकते हैं और यह चार टेबल स्पून काजू का पेस्ट और एक मिनट भूनेंगे दोनों को दोनों कुछ मसाली भी आइट कर लेंगे आधा टेबल स्पून लाल मिर्च पॉडर डालेंगे एक टेबल स्पून धनिया पॉडर आधा टेबल स्पून नमक अपने टेस्ट के हिसाब सही रखें आप एक वींच हल्डी पॉडर एक मिनट और भूनेंगे और यह मसाला भी अच्छे से भून चुका है थोड़े दूद के साथ मसालों को भूनेंगे जब तक भूनेंगे जब तक टेल मसाले से अलग नहीं हो जाएगा पनीर के पीस भी आट कर देंगे इसमें और कवर करके पकाएंगे हम इसको पांच मिनट तक लो फ्लेम पर पांच मिनट हो गए हैं चैक कर लेते हैं यह फ्राई हुई प्याज को भी मैंने इसमें डाल दिया है प्याज को बहुत जादा मसलेंगे नहीं पीसीज में ही रहने रहेंगे मुछ मसाले अट करेंगे अधा टीज स्पून किचिंकीं मसाला जो हमारे पनीद को और भी तेस्टी बनायेगा और यह आधा टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाऊडर आधा टी स्पून गरम मसाला, एक टेबली स्पून कस्तुरी मेथी, थोड़े पानी के साथ फिर से पकाएंगे हम इसको दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर, दो मिनट हो गए हैं, चैक कर लेते हैं, यह हमारा परीड दो प्याजा बन कर तेयार है, डिश आउट कर लेते हैं, एक दम फ्लेवर फुल और रेस्टोरेंट से भी ज्यादा टेस्टी और हेल्दी, तो आप इस रेसिपी को एक बार जरूर जरूर ट्राय करें, अगर आपको म